स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो science Thursday में। आज हम लोग बात करेंगे Heat sinks के बारे में, तो आइए समझते हैं। तो सबसे पहले समझिए Problem क्या है जो हमें Heat sink चाहिए। तो हिसाब यह है कि बहुत सारे चीज़ के आज के टाइम में ठंडा करने की ज़रूरत पड़ती है। और यहाँ पे ये समझिए कि ये थोड़ा ऑड बात है, क्योंकि जो भी चीज़ गर्म होता है, जैसे आपका गाड़ी का इंजन हो या कंप्यूटर कंपोनेंट्स या आईसी हो, ये सब खुद ब खुद ठंडा हो जाएगा, क्योंकि गर्मी ठंडे जगह, ये मतलब गर्म जगह से ठंडे जगह में जाना चाहती है। अगर ये 60-70 डिग्री हो जाता है तो अब बाहर का टेम्परेचर मान लीजिए अगर 30 डिग्री है तो ऑब्वियसली गर्मी अंदर से बाहर चली जाएगी। लेकिन समस्या ये होता है हीट फ्लो बहुत कम होता है। यहाँ पे ये समझिए, जैसे आपका गाड़ी का इंजन ब्लॉक है वो गर्म हो रहा है, 400 डिग्री तक अगर वो गर्म हो रहा है, ऑब्वियसली हवा उसको ठंडा करेगा, लेकिन बात है कि उसका स्पीड कम होगा, यानी कि जितना स्पीड से उसे गर्मी निकलना चाहिए वो नहीं निकलेगा, तो आप लटक जाएंगे। तो यहाँ समझिए पूरा हम लोग Heat sink जो कर रहे हैं वो सिर्फ हीट फ्लो का काम कर रहे हैं, गर्मी अपने आप इक्वलाइज हो जाता है, आपको बस उसका स्पीड बढ़ाना होता है। जैसे कि मान लीजिए कि गर्मी प्रोड्यूस हो रहा है 3 किलोवाट के स्पीड से, आप चाहोगे कि एटलीस्ट उतने स्पीड से गर्मी बाहर निकल सके ताकि टेम्परेचर इक्विलिब्रियम के आसपास रह सके। और अगर आप ऐसा नहीं करते हैं, बहुत सा चीज़ खुद ब खुद डैमेज हो जाएगा। प्रोसेसर सब के केस में आज के टाइम में थर्मल थ्रॉटल का लिमिट रहता है, लेकिन पहले लिटरली उसमें कुछ ये लिमिट जैसा एल्गोरिदम नहीं बनाया जाता था, वो एक्चुअली डैमेज हो जाता था, मतलब फिजिकली पिघलने लगता था। और मतलब आपको बाहर से ठीक दिखेगा लेकिन अंदर के जो सिलिकॉन्स है वो पिघल के ख़राब हो जाते थे। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। और आपका आईसी सब में भी ये होता है, माइक्रो कंट्रोलर सब में भी होता है कि अगर वो बहुत गर्म रहा अंदर से डैमेज हो जाएगा, मतलब ख़राब हो जाएगा। तो यहाँ पे समझिए ये सब एक सीरियस समस्या है। और एक कूलर मीडियम हमेशा चाहिए होता है। कूलर मीडियम का मतलब होता है कि जहाँ पे आप गर्मी डाल सकें। जैसे कि आप, आप कोई भी कूलर बना ले, कोई भी Heat sink कर ले, ये सब वीनस में काम थोड़ी करेगा, क्योंकि वीनस का आउटसाइड टेम्परेचर 700 डिग्री सेल्सियस है। तो ये समझना बेहद ज़रूरी है कि आपके पास कोई जगह होना चाहिए जहाँ गर्मी डाल सकें। फ़र्क नहीं पड़ता आप लिक्विड कूलिंग कर रहे हो, ऑयल कूल कर रहे हो, फेस चेंज कूलिंग कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, जब तक आपके पास कूलर मीडियम है तभी तक ये सब काम करता है। तो आप ये समझिए गर्मी से गर्मी निकाल के गर्म जगह में नहीं डाला जा सकता। तो ये एक सीरियस समस्या है। तो यहाँ पे सबसे पहले स्टार्ट करते हैं जो हम लोग जो जानते हैं बेसिक Heat sink. तो ये काफ़ी सस्ता होता है, इफेक्टिव होता है, काम करा तभी तो आप लोग हर जगह देखते हैं। और इसमें आपको जनरली दो ऑप्शन मिलता है कि पैसिव रहे या फैन पे रहे। जैसे मान लीजिए किसी चीज़ का गर्मी का आउटपुट बहुत कम है, लेकिन उस जगह पर रखा, रख रहे हैं जहाँ पे वहाँ गर्म हो सकता है, बाहर का तापमान बहुत बढ़ सकता है, तो इस तरह का पैसिव Heat sink लगाया जाएगा। पैसिव Heat sink काफ़ी काम करता है, लेकिन मतलब उसमें ये रहता है कि वो मीडियम इक्विपमेंट के लिए ही अच्छा है, यानी कि जो इक्विपमेंट बहुत ज़्यादा गर्मी बर्दाश्त कर सके। जैसे कि आपका, अ, प्रोसेसर सब बोलता है कि भैया हमें एटलीस्ट 100 डिग्री से नीचे ही रखो, आपका ट्रांजिस्टर सब आराम से मिल सकता है जो 150 तक को बर्दाश्त कर सके। तो वो सब के केस में आप इस तरह का सिस्टम इस्तेमाल करते हो। आपका इन्वर्टर सब में आराम से आप देख सकते हैं बहुत सारा Heat sink रहेगा जिसमें फैन ना रहे, या फैन रहे भी वो कभी कभार ही चलता है जब एकदम बाहर का तापमान बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो, तो आपके पास ये दोनों ऑप्शन आता है। और आप मटीरियल कौन सा चूज़ करते हैं ये डिपेंड करता है आपका एयर फ्लो पे। अगर आपका एयर फ्लो कम है तो जनरली लोग एल्यूमिनियम इस्तेमाल करेंगे, एयर फ्लो हाई है तो ही कॉपर इस्तेमाल करेंगे। ये समझना, इसीलिए आप जनरली एल्यूमिनियम, प्लस एल्यूमिनियम का फ़ायदा है कि इसको एक्सट्रूड करना बहुत आसान पड़ता है, इसलिए उसका मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट कम रहता है। तो ये हम लोग इस्तेमाल करते हैं। और आप कोई भी जैसे वाली ये सी पी यू पर लगाते हैं तो सी पी यू का हीट हर तरफ नहीं फैलता है। और इसको बताएंगे इसको सॉल्व कैसे किया जाता है कि मतलब आपने Heat sink बड़ा सा लगा दिया, इसका ये मतलब नहीं कि एक्चुअली वो ठंडा कर रहा है, वो मतलब सिर्फ कोर जगह पे हीट हो रहा है, यहाँ से गर्मी निकल रही है, बाकी जगह को कोई मतलब नहीं है, ये उतना रहे चाहे नहीं रहे इससे फर्क नहीं पड़ता। इसीलिए फ़ैन चाहिए होता है ताकि कोर तक में हवा डाल के वो ठंडा कर सके। लेकिन ये सब का एक लिमिट होता है, ये सब generally medium to low power application पे ही काम कर सकता है। ये पावर इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए लेकिन बहुत अच्छा था। पावर इलेक्ट्रॉनिक्स का मतलब जैसे आपका ट्रांजिस्टर हो जाए, इन्वर्टर सब में, वो एक्चुअली खुद तो पावर नहीं खा रहा है ना। जैसे कि अगर आप कोई भी सर्किट ले रहे हैं जिसमें एक सर्किट है जो पावर कंट्रोल है, जैसे मतलब एसी लाइन आपका आ रहा है, एसी को डीसी में आप बना रहे हो, डीसी को फिर थ्री फेज बना के आप मोटर ड्राइवर पे डाल रहे हो, तो आधा से ज़्यादा एनर्जी जो आ रहा है वो निकल जा रहा है। तो आपका ये सिस्टम पे बहुत कम एनर्जी को ठंडा करना है, यानी कि समझिए कि अगर कई किलोवाट का भी है तो उसका एक दो परसेंट को ही आपको ठंडा करना है, आपको इतना नहीं ठंडा करना कि पूरा एक दो किलोवाट का गर्मी ठंडा करें। वहीं अगर आप कंप्यूटर प्रोसेसर के बारे में बात करते हैं तो वो जितना बिजली खाता है वो सीधा सीधा हीटर हो जाता है। तो मतलब अगर कंप्यूटर पावर सप्लाई को आप देखेंगे तो उसमें जितना बिजली जा रहा है वो सिर्फ हीट में बदल रहा है, सिर्फ और सिर्फ हीट में बदल रहा है। थोड़े से किस्म आप कह सकते हो कि हार्ड ड्राइव जो होता है उसमें वो रोटेशनल मोशन में बदल रहा है, बाकी सब में वो सीधा सीधा शुद्ध गर्मी भर रहा है। तो यानी आप 500 वाट डाल रहे हो तो 500 वाट का वो हीटर है, तो वहाँ पे आपको थोड़ा तिगड़म चाहिए, इसीलिए आपको जनरली पैसिव Heat sink अब देखने को नहीं मिलेगा। तो ये हुआ बेसिक Heat sink. अब बेसिक Heat sink के ऊपर हम लोग लगाते हैं heatpipe. अब heatpipe है क्या? तो heatpipe है एक ट्यूब, जैसे ये ट्यूब आप देख रहे हो, ये जनरली कॉपर का ट्यूब होता है और ये पार्शियल वैक्यूम रहता है, यानी कि इसके अंदर जनरली ये सारा वैक्यूम बना दिया जाता है और इसके अंदर फ्लूइड डाला जाता है। वो फ्लूइड जनरली अमोनिया होता है, कुछ और भी हो सकता है लेकिन जनरली अमोनिया इस्तेमाल किया जाता है, यानी लो बॉइलिंग फ्लूइड इस्तेमाल करते हैं। आप चाहे तो वाटर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि मतलब पार्शियल वैक्यूम में वो बहुत जल्दी इवेपोरेट भी कर जाएगा। तो यहाँ पे आप जब गर्मी डालते हैं तो वो बॉयल करता है। तो ये समझिए ये फेस चेंज है। सॉलिड वाला आप जो इस्तेमाल करते हैं उसमें कोई भी चीज़ चेंज नहीं हो रहा था, यहाँ फेस चेंज हो रहा है, यानी कि लिटरली आप बॉईल कर रहे हो, लिक्विड को आप बॉईल कर रहे हो, वो गैस में बदल रहा है, गैस जा रहा है लो प्रेशर एरिया में। लो प्रेशर एरिया वहाँ होगा जहाँ पे ये गर्मी डंप कर रहा है, जहाँ जैसे ही वो गर्मी डंप करेगा फिर से उसका फेस चेंज हो जाएगा, वो गैस से लिक्विड में बदल जाएगा और लिक्विड ये विक मटेरियल से, जो विक मटेरियल हर तरफ होता है इसके, उसका इस्तेमाल करके कैपिलरी के एक्शन का इस्तेमाल करके वो रिटर्न हो जाता है। इसीलिए किसी भी एक्शन में काम करता है, तो आप ऐसे भी लगा सकते हो, ऐसे भी लगा सकते हो, ऐसे भी लगा सकते हो, काम करेगा। बस उसको आपको दो चीज़ चाहिए होता है, हॉट और कोल्ड साइड। और ये आप देख सकते हैं इसका स्पीड जो है, कितना स्पीड से ये मतलब हीट ट्रांसफर कर सकता है, ये वन ऑफ दी फास्टेस्ट है। यानी कि एग्जांपल ये अगर एक कॉपर रॉड लेते हैं वर्सेस उसी डायमीटर का कॉपर हीट ट्यूब लेते हैं, तो आप देख सकते हैं बर्फ डाले इस पर, ये मतलब टेम्परेचर चेंज दिखा रहा है, ऑलमोस्ट तुरंत ये टेम्परेचर चेंज होना शुरू हो गया। ये समझ लीजिए ये एक्शन बहुत फास्ट होता है। मतलब यहाँ आपने गर्मी लगाया, आप जैसे देखते होंगे कि काफ़ी लोग मतलब अगर ये कॉपर का रॉड है उस पर सोल्डरिंग कर रहे हैं तो सोल्डर का यहाँ रहेगा वो छू सकते हैं कुछ देर तक, तुरंत नहीं, ज़्यादा देर नहीं, लेकिन कुछ देर तक छू सकते हैं, उसका हाथ नहीं जलेगा। लेकिन अगर heatpipe हो सके तुरंत हाथ जल जाएगा। कारण ये है कि ये बहुत स्पीड से एनर्जी इधर से उधर करता है। और दूसरा इसका सबसे बड़ा बात है कि इसका पूरा सरफेस का टेम्परेचर एक रहता है, यानी कि जो आपका कोल्ड है, कोल्ड मान लीजिए जैसे ये हॉट आपने डाला, ये हीट हॉट एंड कोल्ड दोनों में काम करता है, आपने यहाँ डाला, इसका टेम्परेचर तुरंत घटने लगेगा और बाहर वाले का टेम्परेचर इक्वलाइज होने लगेगा, तो ये टोटल आउटसाइड टेम्परेचर मैच कर जाता है, तुरंत ये मैच करता है। लेकिन हाँ, इसमें एक लिमिटेशन है कि इसको जब स्क्विश कर दिया जाता है, जैसे आप laptop हम देखते हैं उसकी पावर एफिशिएंसी बहुत घट जाती है, दूसरा आ, मतलब अगर वही एट मिलीमीटर डायमीटर का आपने ले लिया, उसका अगर कैपेसिटी था जैसे मान लीजिए थर्टी टू फिफ्टी वाट्स को आराम से कर सकता है, आप स्क्विश कर देते हैं लैपटॉप के लिए, वो बहुत कम कैरी कर पाएगा। इसीलिए आपको लैपटॉप में छः सात आठ नौ दस आपको heatpipe देखने को मिलेगा। कारण यही है कि heatpipe स्विच कर देने से कैपेसिटी कम हो जाती है। दूसरा एक Problem होता है कि heatpipe बेंड होना एकदम नहीं चाहता, सीधा रखो बल्ले बल्ले, आप 90 डिग्री टर्न मारोगे बीस परसेंट पावर लॉस वहीं हो जाएगा, क्योंकि ये फ्लूइड है, गैस जो चल रहा है, गैस का चलने का स्पीड अगर कम हो जाता है तो आने का स्पीड भी कम हो जाएगा, स्पीड कम हो जाएगा तो यहाँ पे बॉयल ऑफ का खतरा है। बॉयल ऑफ का खतरा सबसे खतरा ये होता है कि यहाँ पर मान लीजिए सब सीपीयू है, बम बम गर्म कर दिया, अब यहाँ से सारा लिक्विड चला गया लेकिन आने में अभी टाइम लग रहा है, तो ये जगह डैमेज होने लग जाएगा, यानी कि इससे ज़्यादा वो गर्मी नहीं कंडक्ट कर सकता, तो आपका टेम्परेचर हीट ज़्यादा बढ़ने लगेगा। तो इसका लिमिट है, ऐसा नहीं कुछ भी कहीं पे भी कैसे भी मोड़ मार के दे दें, नहीं चलने वाला। इसीलिए आप देखें कोशिश किया जाता है एकदम कम से कम बेंड दिया जाए, सर्कुलर से सर्कुलर इस्तेमाल किया जाए, तो ये काम करता है। और इसका मेन कारण है क्यों है कि हम लोग प्रोसेसर ये मतलब Heat sink इस्तेमाल करते हैं। Heat sink के साथ सबसे बड़ा समस्या ये है, आपने यहाँ प्रोसेसर लगाया, Heat sink बड़ा सा दे दिया, ठीक है, हवा भी इस पर चल रहा है, लेकिन ये जगह गर्म ही नहीं होगा, गर्मी को पहुंचने में बहुत टाइम लगेगा। जैसे ये देख रहे हैं ना, यहाँ डाल रहे गर्मी धीरे धीरे, मतलब यहाँ ठंडा दिखा रहा है लेकिन बात वही समझिए, दोनों एनर्जी ही है, धीरे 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 जा रहा है, जबकि heatpipe तुरंत फैला देता है। तो यहाँ पे आपका दिक्कत ये होगा कि इतना बड़ा Heat sink लगा लेकिन यूज नहीं हो रहा है और आपका सीपीयू थर्मल थ्रॉटल कर जाएगा या डैमेज हो जाएगा। वहीं आप heatpipe लगा देते हैं, ये इक्वलाइज कर देता है, मतलब यहाँ से निकाल के गर्मी यहाँ डाल देता है। आपका जो हीट heatpipe का काम सिर्फ यही है, गर्मी को इधर से उधर करना, वो आपका उसके बाद क्या करते हो वो आप पे है। Heatpipe इसीलिए इस्तेमाल करते हैं। लेकिन heatpipe का एक सबसे बड़ा साइड इफेक्ट है, कपलिंग बहुत ख़राब होती है, इसके कपलिंग करना बहुत मुश्किल है, मतलब चीज़ों से जोड़ना इसको बहुत ज़्यादा समस्या है, लेकिन ये काम बहुत अच्छा करता है। तो चीज़ों को जोड़ने का समस्या को सॉल्व करने के लिए Vapor Chamber का निर्माण हुआ है। तो Vapor Chamber का यही समझ लीजिए कि आप ट्यूब जो है, अगर आपका कोई फ्लैट सरफेस से कैसे छुएंगे, स्क्विश कर देंगे, एफिशिएंसी घट जाती है, और स्क्विश करने का मतलब बहुत कॉम्प्रोमाइज़ ही है। इसीलिए जनरली अगर आपको बहुत ज़्यादा पावर चाहिए और आप वो नहीं चाहते कि वो ड्राई आउट होने लगे, तो आप क्या करोगे, तब आपको चाहिए Vapor Chamber. Vapor Chamber समझिए वही प्रिंसिपल है जो प्रिंसिपल था कि आपका एक चेंबर है, चेंबर पार्शियल वैक्यूम है, उसमें लो बॉइलिंग फ्लूइड है, अमोनिया है जैसे मान लीजिए, और विक हर तरफ दिया गया है, और ये सीपीयू से गर्मी लेता है और हर जगह फैला के फिर वापस लिक्विड ले आता है। और इसका वर्किंग कैपेसिटी बहुत हाई रहता है, यानी कि कितना ज़्यादा वो हीट एक जगह से दूसरी जगह कर सकता है, ये बहुत ज़्यादा होता है। कारण ये कि जगह सरफेस एरिया बहुत है, तो इसीलिए heatpipe से जहाँ काम नहीं चलता है जनरली यही इस्तेमाल किया जाता है। प्रिंसिपल सेम होने के बावजूद भी कि ज्योमेट्री का ये फ़ायदा होता है कि ये बहुत बढ़िया से गर्मी इधर उधर कर सकता है। एग्जाम्पल के तौर पर अगर ये आपका प्रोसेसर है और ये मान लीजिए इसका Heat sink है, वही Heat sink, उतने ही Heat sink आप उठाइए और उतना उसको heatpipe डालिए, वो टेम्परेचर कम कर देगा, सिर्फ इसलिए क्योंकि वो फैलाने में बहुत माहिर रखता है। मतलब आपने गर्मी एक जगह एकदम गर्म कर रहा है, वो फैला देगा, चिल, ठंड ठंड रखो, दिमाग मत खराब करो, ठंडा कर देता है, इसलिए ये काम करता है। तो है ये वैक्यूम चेंबर, लेकिन हाँ ये जनरली ऐसे खोखला नहीं रहता क्योंकि ऑब्वियसली वैक्यूम में कोलैप्स कर जाएगा, तो सपोर्टिंग पिलर दिया जाता है। इस ये जो आप देखते हैं कि मोबाइल का देखते हैं उसमें डिम्पल रहता है, वो डिम्पल वही सपोर्ट स्ट्रक्चर है, बिना उसके वो वैक्यूम चेंबर एटमॉस्फेरिक प्रेशर से कोलैप्स कर देगा। और ये हाई हीट फ्लक्स एप्लीकेशन में काम करता है, यानी कि सर्वर प्रोसेसर पे बहुत हाई पावर का लैपटॉप प्रोसेसर पे काम किया जाता है और ये बहुत पतला भी बनाया जा सकता है, मतलब ऑलमोस्ट पेपर जितना पतला बनाया जा सकता है जो आजकल के स्मार्टफोन में इस्तेमाल होता है, क्योंकि वो स्मार्टफोन का गर्मी लेके पूरा बड़ा सा एरिया में फैला देगा और फैला देने का फ़ायदा होता है कि फिर गर्मी आराम से निकल जाती है और जो आपका स्नैपड्रैगन है वो गर्म नहीं होता है, एक्सिनोस है गर्म नहीं होता है। ये Vapor Chamber का मतलब वही प्रिंसिपल एग्जैक्टली वही है heatpipe का, बस इसकी ज्योमेट्री का बेनिफिट है और ये बहुत हाई हीट फ्लक्स में बहुत बढ़िया काम करता है। तो ये हुआ Vapor Chamber. अब बात करते हैं ये सब है क्या। ये सब बेसिकली Tool Kit है। तो यहाँ पे Tool Kit का सबसे पहला रूल लागू होता है right tool for the right job, यानी कि आप कुछ भी कहीं पे भी नहीं लगा सकते, क्योंकि जैसे एग्जांपल है कि heatpipe हम ये heatpipe अगर बेटर है और उससे भी बेटर अगर आपका ये हो रहा है, अ, वैक्यू-, ये Vapor Chamber, तो हर जगह Vapor Chamber क्यों नहीं यूज़ करते, टका कौन देगा। जैसे एग्जांपल देखिए कूलर मास्टर का सबसे पॉपुलर, अ, Heat sink है, तो ये लोग क्या कर रहे हैं, कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं, जहाँ तक मतलब कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते कर रहे हैं। पहला heatpipe को देखिए डायरेक्ट 90 डिग्री कम रख रहे हैं, कम से कम डायरेक्ट 90 डिग्री रख रहे हैं कि, और इसलिए बेंड एकदम सॉफ्ट है, जितना सॉफ्ट कर सकते हैं। फिर इसको स्क्विश कर दिया। अब इससे क्या इसे, अ, एनर्जी लॉस होगा? ऑब्वियसली होगा, लेकिन क्या ये, अ, मतलब सस्ता हो पाएगा? हाँ, ये वन ऑफ the cheapest और मोस्ट सेलिंग, अ, Heat sink बना हुआ हो सकता है कि आपके कंप्यूटर में यही लगा हो, इसी के, इसी का आगे पीछे का हो सकता है। तो कारण ये समझना बहुत ज़रूरी है कि कॉस्ट मेन होता है कि आपने लैपटॉप बना लिया, ठीक है, आप उसमें Vapor Chamber लगाना चाहते हैं, क्या उससे ठंडा हो जाएगा? एकदम बढ़िया से, लेकिन क्या आप वो अफोर्ड कर पाएंगे? जैसे मान लीजिए आप, अ, 30 सीरीज़ का ग्राफिक्स कार्ड देना चाहते हैं एज ए मैन्युफैक्चर, और वही आपका बहुत ला-, 1-2 लाख रुपया खा जा रहा है, फिर आप 1-2 लाख रुपया क्या और लगाएंगे उसमें Vapor Chamber डालने के लिए? वो आप पे है। तो कीमत एक बहुत इंपॉर्टेंट बात होता है, आधा से ज़्यादा चीज़ का लिमिट वही होता है। इसीलिए हर मोबाइल में Vapor Chamber क्यों नहीं दे देते, जैसे कि आजकल इतने सस्ते 200 माइक्रॉन थिकनेस का आ रहा है, तो ये हर जगह क्यों नहीं दे रहे कि एकदम ओवर हीटिंग का कोई इशू नहीं रहे? कारण वही है, टका कौन देगा इसका। तो ये एक सीरियस लिमिटेशन होता है कि हर समय हर जगह हर कीमत पे आप नहीं चल सकते। क्लेवर डिज़ाइन जो है काफ़ी सारा Problem का समस्या सॉल्व कर देता है। जैसे एग्जांपल के ये हुआ सर्वर का Heat sink. अब बल्कि कुछ ज़्यादा छोटा नहीं है, हाँ भी और नहीं भी। हाँ इसलिए छोटा है क्योंकि ये जिस जगह पे लगा जाता है सर्वर का फैंस बहुत ज़्यादा एनर्जी खाते हैं, यानी वो हाई प्रेशर ब्लोअर जैसा चलता है, मतलब आपका फ़ैन कंप्यूटर में होता है, सर्वर में जो रहता है कहने को वो फ़ैन रहता है लेकिन ब्लोअर रहता है, मतलब एक एक छोटा छोटा फ़ैन 80 वाट का रहता है। आपको समझ नहीं है अगर 80 वाट कितना हो रहा है तो समझिए आपका सीलिंग फ़ैन जितना पावर है, तो मतलब हाई पावर सीलिंग फ़ैन आपका ये 200 वाट रहता है और जनरली एक सर्वर में 4-5 ठो रहता है, तो समझ सकते हैं बहुत ज़्यादा एनर्जी खाता है, तो वो ब्लोअर है। तो ब्लोअर का फ़ायदा क्या होता है, उसमें टोटल एयर फ्लो बहुत ज़्यादा है, तो यहाँ कॉपर इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि कॉपर एक्चुअली मैंने आपको बताया था कि अगर आपका एयर फ्लो हाई स्पीड है तो कॉपर से फ़ायदा मिलेगा। चलो उन्होंने कॉपर किया। दूसरा, सीपीयू से गर्मी निकाल के कैसे डालेंगे, उसके लिए Vapor Chamber इस्तेमाल करते हैं। अब Vapor Chamber का फायदा क्या होता है, वो सब टेम्परेचर इक्वलाइज कर देता है। तो आप इतना बड़ा सा एरिया बना रहे हैं, जैसे मान लीजिए आपका सीपीयू बस इतना सा है, मान लीजिए आपका सीपीयू बस इतना बड़ा है, आपने इतना बड़ा Vapor Chamber बनाया, वो सबका टेम्परेचर बराबर है। और Vapor Chamber के ऊपर आप सीधे सीधे कॉपर लगाइए, हवा का फ्लो इतना है कि उसको ठंडा कर दिया। क्लेवर डिजाइन आपको काफ़ी फायदा करे। ये इस तरह का आपको देखने को आजकल इन्वर्टर सब में खूब मिलेगा, क्योंकि बहुत सारा अब ट्रांजिस्टर हो गया, पहले स्टैंडिंग रहता था, आजकल बहुत सारा बोर्ड में माउंट कर देते हैं। अब बात है कि माउंट करने का आप कर दिए, ठंडा कैसे रखोगे, तो इस तरह के Heat sink देखने को मिलेंगे। तो बोले ये थोड़ा ऊट पटांग डिजाइन है, इधर भी फिन है, ऊपर भी फिन है, इधर भी फिन है, तो क्या लॉजिक क्या है? लॉजिक ये है कि ये जैसे इन्वर्टर बोर्ड में आपने लंबा है लगा दिया, चार पाँच ठो रहेगा ट्रांजिस्टर या उससे भी ज़्यादा हो सकता है, बारह चौबीस कुछ भी हो सकता है, बहुत ना बड़ा नंबर आजकल आता है, उसमें आपने लगा दिया और इधर आपने एक फैन माउंट किया, तो ये पूरा एक समझिए एयर टनल बना दिया जो फोर्स करेगा हवा को कि भैया तुम यहाँ से ठंडा करके चलो। तो ये समझ रखते हैं, ये आ, मतलब क्लेवर डिज़ाइन है, एल्युमिनियम कोई ज़्यादा तिगड़म नहीं है, लेकिन डिज़ाइन सिर्फ बदल देने से ये होता है कि फ़ैन या तो आगे या पीछे लगा देने से एक एयर टनल बन रहा है और वो इफिशिएंटली काम कर रहा है। तो क्लेवर डिज़ाइन बहुत जगह काम करता है। जैसे ये कूलर मास्टर है, तो आप बोलेंगे heat pipe बीच में क्यों नहीं दे रहा, क्या ये तो बीच वाला एरिया ठंडा हो जाएगा? हाँ, बात आपका एकदम सही है, लेकिन वो क्यों नहीं कर रहे? कारण ये है कि फ़ैन इस पर लगा जाता है। फ़ैन का सबसे बड़ा Problem क्या है, डेड जोन कहाँ होता है, सेंटर में। तो यहाँ सेंटर में ठंडा करने का कोई फायदा नहीं होता। Heat pipe चाहते तो वो इधर कर देते, लेकिन साइड इफेक्ट होता है, बेंड करना पड़ता। तो ये हमेशा बैलेंसिंग करता है। डिज़ाइन का मेन काम यही है कि बैलेंस करो। जैसे मैंने नीचे एक आ, मतलब एक इंटरव्यू दे दिया है डेल के लैपटॉप इंजीनियर से जो थर्मल डिपार्टमेंट में काम करता है, मतलब उनका सीपीयू जीपीयू हटाइए, थर्मल कैसे मैनेज करते हैं, और लिटरली बता रहे हैं कि कितना बड़ा उनके लिए हेडेक बन गया है कि आपने लैपटॉप बना दिया बना दिया, अब उसको ठंडा कैसे करो, और ठंडा करने वाले मतलब जब आपके पास डिज़ाइनर आएगा, डिज़ाइनर बोले देखो भैया इसका वजन कम होना चाहिए, देखो भैया ये पतला होना चाहिए, देखो भैया इसका दाम भी कम होना चाहिए। तो ये समझ सकते हैं, मतलब एक लैपटॉप थर्मल लिमिट के तरफ से देखिएगा तो काफ़ी अलग तरह से आपको देखने को मिलेगा। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। मोबाइल सब में भी क्यों नहीं डाल रहे, कारण वही है कि महंगे वाले में डाल सकते हैं, आप अफोर्ड कर सकते हैं, सस्ते वाले में नहीं अफोर्ड कर पाएंगे। तो क्लेवर डिज़ाइन काफ़ी जगह पे काम करता है। काफ़ी जगह पे लोग ये हीट इसके जगह पे आप सीधे सीधे यही लगाते रहे, आ, मतलब कॉपर फॉइल ही लगा देते हैं, कुछ नहीं से तो कुछ बेटर होगा। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि ये एक Tool Kit है, आप कैसे इस्तेमाल करते हैं उस पर डिपेंड करता है आपको कितना हॉर्स पावर मिलेगा। तो ये था मेरा प्रेजेंटेशन कूलिंग के बारे में, Heat sinks के बारे में, Vapor Chamber के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा हो, कुछ सीखने मिला हो, कुछ समझ में आया हो। अगर ऐसा है लाइक कर दे, दोस्तों शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आया, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलेगा कितना नापसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कि कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।